हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इंफॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से, ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड जो कि इंडिया रशिया का जॉइंट वेंचर है। आवेदन मांगे गए हैं दोस्तों अलग अलग पोजीशंस के लिए, जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। कितनी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं उसके बारे में जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको यहाँ पे मौका मिलेगा काम करने का। और यहाँ पे दोस्तों जो है वो परमानेंट रिक्रूटमेंट नहीं है, रिक्रूटमेंट जो है वो प्रोविजन पीरियड पे रह सकती है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगी, परमानेंट जॉब नहीं है। इन फ्यूचर ये परमानेंट हो जाए इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है, लेकिन हाँ फिलहाल के लिए ये जॉब जो है वो परमानेंट बिल्कुल भी नहीं होगी। तो यहाँ पे दोस्तों डिटेल में बात करते हैं, एसोसिएट इंजीनियर की पोस्ट है, एसोसिएट सुपरवाइजर की पोस्ट है, जिसके लिए आवेदन जो है वो मांगे गए हैं। बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, सारी चीज़ों की डिटेल में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले वैकेंसीज जो है वो बिल्कुल भी बताई नहीं गई है। पहली पोस्ट एसोसिएट इंजीनियर, जिसमें अगर आपने फ्रेश ग्रेजुएट हैं, आप बीई बीटेक आपने डिग्री कर रखी है, इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में स्पेशलाइजेशन है, तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। रडार बैकग्राउंड से आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल ब्रांच से हैं, तो आपको ज़्यादा प्रेफर करा जाएगा। और यहाँ पे 25 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। आपकी एज जो है वो 1 अप्रैल 2021 तक 25 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। लोकेशन की बात करें न्यू दिल्ली रहेगी और सैलरी आपको 22,000 पर मंथ तक जो है वो मिलने वाली है। उसके अलावा दोस्तों एसोसिएट सुपरवाइजर ईआरपी के लिए अगर आपने बीसीए या बीएससी कंप्यूटर साइंस करा हुआ है, साथ में 2 साल का जो है वो पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है आपके पास, तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस यानी कि जो एक्सपीरियंस आपने अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद जो है वो लिया है, उसको पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस जो है वो बोला जाता है। यानी कि अगर आपने इंटर्नशिप कोई करी हुई है तो उसको आप एज ए एक्सपीरियंस यूज़ नहीं कर सकते हैं। 35 ईयर यहाँ पे एज रखी गई है। सेम 1 अप्रैल 2021 तक आपकी एज 35 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। लोकेशन हैदराबाद, 18,000 पर मंथ सैलरी आपको मिल जाएगी। एसोसिएट सुपरवाइजर के लिए भी बी कॉम या एम कॉम के साथ अगर आपने 2 साल का एक्सपीरियंस लिया हुआ है तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। 35 साल एज लिमिट और नागपुर लोकेशन रहेगी, 18,000 सैलरी आपको मिल जाएगा। ड्राइवर की भी दोस्तों यहाँ पे पोस्ट है जिसमें कि 10th पास मांगा गया है, लेकिन हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस के साथ आपके पास 10 साल का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी प्राइवेट या पब्लिक सेक्टर से, तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। 40 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। पिलानी जगह है जहाँ पे आपका लोकेशन रहेगा और 15,000 पर मंथ आपको सैलरी मिल जाएगी। उसके अलावा दोस्तों बात करें लास्ट डेट की तो 5 अप्रैल जो है वो लास्ट डेट रखी गई है। आपको 5 अप्रैल तक जो है आवेदन कर देना है। आवेदन आपको ऑफलाइन मोड से करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। उस फॉर्मेट को आपको जो है वो फिल कर लेना है। फिल करने के बाद आपके सपोर्टिव डॉक्यूमेंट जैसे कि आपकी जो है वो टेंथ का सर्टिफिकेट की फ़ोटोकॉपीज़, उसके साथ ग्रेजुएशन की फ़ोटोकॉपीज़, सभी फ़ोटोकॉपीज़ को जो है वो अटैच करके आपको जो है इस एड्रेस पे भेज देना है। बाकी जब आप एप्लीकेशन भेज देंगे तो आपकी एप्लीकेशन 5 अप्रैल 2021 तक पहुंच जानी चाहिए। अभी ये आप बाई हैंड भेज सकते हैं या आप जो है वो कोरियर का इस्तेमाल कर सकते हैं, पोस्ट के थ्रू भेज सकते हैं, या आपके अपने ऊपर है। ये है दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्मेट जिसके बारे में मैं बात कर रहा था। इसको फिल करके आपको इनके बताए हुए एड्रेस पे जो है वो भेज देना है। लेकिन उससे पहले बता देता हूँ कि सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में नोटिफिकेशन में डिटेल में कुछ भी बताया नहीं गया है। हो सकता है रिटन टेस्ट हो, हो सकता है इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन हो जाए। शॉर्टलिस्टेड करा जाएगा कैंडिडेट को। शॉर्टलिस्टेड करने के बाद जो लोग शॉर्टलिस्टेड होंगे उन्हीं लोगों को रिटन टेस्ट या इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ये डिपेंड करता है कि कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं और कितने जो है उनके पास एप्लीकेशंस जाती हैं। बाकी नंबर ऑफ वैकेंसीज उन्होंने नहीं बताई हैं, तो ऑल ओवर इंडिया के लिए ये भर्ती है, तो बहुत सारी एप्लीकेशंस आने वाली हैं। हो सकता है कि रिटन टेस्ट लिया जाए, हो सकता है कि इंटरव्यू लिया जाए, लेकिन शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का ही लिया जाएगा, यानी कि सभी का एग्जाम नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे दोस्तों ये एप्लीकेशन फॉर्मेट है, बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दी गई हैं, आप चाहें तो रीड कर सकते हैं, आपको हेल्प हो जाएगी। और आपके सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपीज के साथ यहाँ पे आपको पिक्चर लगानी है, एक दो पिक्चर साथ में एक्स्ट्रा अटैच करिएगा। ये सारे जो कॉलम्स हैं इनको फिल करिएगा और इनके बताए हुए एड्रेस पे भेज देना जो शुरुआत में मैंने आपको बताया। किसी भी टाइम पे आपको लगे कि आपको जो है वो कुछ ज़्यादा जानकारी चाहिए तो इनका नोटिफिकेशन रीड करिए, इनकी वेबसाइट पर जाइए, लिंक आपको सारे इंपॉर्टेंट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, हमारी वेबसाइट का मिल जाएगा, वहाँ पे जाके सारी जानकारी आप रीड कर सकते हैं। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। बहुत अच्छी रिक्रूटमेंट है, ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से आ रही है, ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में, यही लिखा गया उनकी नोटिफिकेशन में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, समझ आया होगा। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।